दोस्तो स्वागत है आपका मेरे 13 मार्श के व्लॉग में ये है दिन जो स्टार्ट हो रहा है वॉक से मैं और ये गए थे वॉक पर फिर हम बैड़ गए थोड़े सी चक्कर लगाते हो लिए आवाज सबसे ज़्याद़ सूधी होती है सुबाद उसके बाद हम एक यूनिवर्सटी वाले पार्क में गए थी ये कॉलेज है उसके सामने एक पार्क है तो मैंने इसे कैप्चर कर लिया बहुती सुन्दर सुन्दर वालियर में पार्क है और आज मैं आते ही नाली तो मेरी खुशी का कोड़ ठिकाना ही नहीं था डांस आ रहा circumstance स्किमा करने से पहले स्किन केर किया वहलोरणिक से लगा रहे हूं और उसके बाद मैं संस्करीम लगाई थी कल दे क्रीं कोई लगाई हीiqu वी उसको शायद मैंने कैप्चर नहीं कराय बहुत बार मैं आपको अपना डे रूटीन दिखा चुकी अह आज कोशिश करूंग आज मैं आपको अपने दलिया की रेसपी दे रही हूं जो नमकीन दलिया है इसके अंदर आप मैं नहीं डालती हूं तेल में प्याज डालके आप वह भी डाल सकते हैं मेरे घर में कोई खाता नहीं है पहले में गीया गाजर मटर सब डालती है अब मैंने एक प्याज लिया और एक हरी मिर्च थोड़ा सा मैं उसको सौटे करूंगी ऐसा वाइट सा कलर हो जाएगा थोड़ा फिर मैं ग्राइंड करके टमाटर डाल दूंगी फिर मैंने तीन चीज अग भर के बड़ा पानी का डाला है और यह कंसिस्टेंसी बनेगी पुलाओ जैसी बिल्कुल जैसे पुलाओ खाते हम अभी मैं आपको दिखा दूंगी मेरे बिटली को अब क्या चाहिए अब क्या चाहिए मैंने बनाया दलिया और धही आपको पसंदेना पानी पानी भी है यहां मैं सब को परोस्री हूं दलिया धही के साथ यह है बिल्कुल रेडी मेरे पती का गुस्ता और यहां मेरा व्लोग क्या कर दिया मैंने आपके साथ बता दो थोड़ी मेरी तारीफ कर रहा है अब निकल नहीं सकते वो उसके अंदर से पानी में से चोड़ दे सुन पापा को देर हो रही कुड़ा चोड़ दे भागो सुनो भागो भागो वश्ता वश्ता करने के बाद मैं यहां पर थोड़ी सी वीडियो कर रही थी यह कॉटन की कुट्टी है लिंक में डिस्क्रिप्शन में दाल दूंगे वन नाइन्टी नाइन की है फाइव एक्सल तक प्राइज है इसका यह काटे है ममी ने प्याज आज बनेगी फिश और आज मैं बना रही हूं देल से मैं बारा बज़े से एडिटिंग कर रहे हूं और बहुत टाइम लग जाता है एडिटिंग में यह डेली व्लॉफ डालो तो आपको साथ-साथ करने पड़ते हैं तो प्लीज जाके देखिए मेरे व्लॉफ आपको पसंद आएंगे मैं इस वीडियो के नीचे भी जितने भी व्लॉफ मैं कर रहे हूं टैक करती जाओंगे डिस्क्रिप्शन में तो प्लीज देखिए यहां गुड़ा ओफिस गई थी अपने पापा के साथ वापिस आईए तो जिद कर रही है मुझे वापिस क्यों लाए हो आप उसके बाद मैं गैलरी में खड़ी थी यहां पे ना बर्ड देखती थी सामने एक कांटी है मैं बॉइल कर की कॉन डालती है तो बहुत सारे बर् के का और फिर थोड़ा सा गैलरी में खड़ी थी ठंडी हवा आ रही थी तब यद मेरी खराब हो गई थी शाम को ये गुड़ा को टीशन से लाए थे तो ये कोल्ड रिंग लिया थे मुझे बहुत जादा गैस्ट्रिक होती है इन दिनों में तो वह अपना पीरी थी उसके बाद मैं सो गई इन्होंने मुझे चाय बना के दी पापा ने मनाया है ती तो अल रात मैंने व्लॉग इनी कंटिन्यू करा था शाम से चाय बहुत पीने के बाद में को पेरेट्स हो गए थे तो से बहुत चादा क्रैम सो रहे थे मम्मे की तब अठी ही नहीं थी तो बस ऐस से फोन उठा ही नहीं हाथ से अब नेक्स टे का व्लॉग में ने शुरू कर दिया बट यहां पर मैं उस व्लॉग के एंडिंग कर रही हूं तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करना और कैसा लग रहा है आपको मेरा व्लॉग जरूर बताना अगर मैं उस व्लॉ अपनी जब तक दिहान रखे अपनों और अपनों का मैं बाइ बाइ लव यूरू